ये रीडिंग बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है आपके एग्ज़ाम के लिए। अगर आपको न्यू पैटर्न का रीडिंग का नहीं पता,
ये क्लास ऐसे ही कंटिन्यू चलती रहेगी, but you can see on your screen student ने पहले तीन बार एग्ज़ाम दिया, उससे पहले स्टूडेंट ने चार बार एग्ज़ाम दिया, आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो। इन्होंने हमारी यूट्यूब के ऊपर वीडियो देखी, देन हमें मैसेज किया और हमने इनको अभी 100% prediction पीडीएफ प्रोवाइड करवाई और prediction पीडीएफ का रिजल्ट आपकी स्क्रीन के ऊपर है। रीडिंग में 9, लिसनिंग में 9, राइटिंग में 8, स्पीकिंग में 7.5। किसी भी स्टूडेंट को अपकमिंग एग्जाम की prediction और पीडीएफ चाहिए, आप हमें डायरेक्ट मैसेज कर सकते हो हमारे whatsapp नंबर के ऊपर। प्लस प्रूफ देखने हो, लास्ट तीन एग्जाम की स्क्रीन मोबाइल रिकॉर्डिंग आपके मोबाइल के ऊपर चल रही है और आपको अच्छे से एक चीज़ पता होगी कि कभी भी मोबाइल स्क्रीन रिकॉर्डिंग फेक नहीं होती। अगर आपका ये एग्ज़ाम क्रैक हो जाता है तभी आप अपना फ्यूचर अच्छा बना सकते हो। 15 लाख लगे चाहे 20 लाख रुपए लगे, जितनी भी कनाडा की फीस होती है या फिर टिकट वगैरह होती है, वो तभी हम कर पाएंगे अगर हमारा ielts में अच्छा बैंड स्कोर आएगा। और अच्छा बैंड स्कोर के लिए आपको अच्छे prediction के ऊपर, अच्छे रियल एग्जाम टेस्ट के ऊपर एफर्ट करना पड़ेगा, तभी वो चीज़ हमें मिलती है। फेक लोगों से, फेक पेजेस से बच के चलो। अगर आपको पीडीएफ चाहिए, whatsapp number you can see on your screen, direct message on me.
ये रीडिंग बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है आपके एग्ज़ाम के लिए। अगर आपको न्यू पैटर्न का रीडिंग का नहीं पता तो आज मैं आपको न्यू पैटर्न के बारे में भी बताऊंगा और रीडिंग में टिप्स एंड ट्रिक्स भी बताऊंगा कि अगर आपको मोस्टली थ्री टाइप ऑफ क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, जैसे आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख रहे हो, हमारे पास 21 से लेकर 26 क्वेश्चन है, बट हम सिर्फ 3 क्वेश्चन ही फाइंड करेंगे 23 तक, ठीक है जी। और उसको मैच करना है हमें अपने A B C D E F, मतलब इससे मैचिंग करनी है इसके साथ, और राइट आंसर हमें यहाँ से फाइंड करना है। पहले हमने क्वेश्चन फाइंड करना है, क्वेश्चन फाइंड करने के बाद हमने अपने पैराग्राफ में जाना है। पैराग्राफ में जाने के बाद पैराग्राफ में से ही हमें एक राइट आंसर फाइंड कर कर इनके साथ मैच कर कर उसको लगाना है। आई होप आपको समझ आएगा, क्योंकि अगर आपको समझ आएगा तभी ही हम अपना अच्छा बैंड स्कोर ले सकते हैं। बिकॉज बहुत बार ऐसा होता है कि हम रीडिंग में हमारा 5.5 बैंड स्कोर रह जाता है, उसकी सबसे बड़ी वजह ये होती है कि हमें एक नए पैटर्न के बारे में पता ही नहीं होता। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन है इन अलास्का। अलास्का का आपको पता है कि जहाँ पर बहुत ज़्यादा बर्फबारी पड़ती है और वहाँ पर विज्ञानी, बायोलॉजिस्ट जिसे हम कहते हैं विज्ञानी, keep a check on adult fish, मतलब कि पहले क्वेश्चन को समझना बहुत ज़्यादा जरूरी है। अगर आप क्वेश्चन को नहीं समझोगे ना तो आप कभी भी बैंड स्कोर नहीं ले सकते। मैं आपको समझने का तरीका बताता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल हम अंडरलाइन करेंगे कुछ main keywords with blue colour. जैसे लाइक कहाँ की बात कर रहा है, अलास्का की बात कर रहा है।
अलास्का की बात कर रहा है, किस टाइप से बात हो रही है? एक बायोलॉजिस्ट मतलब जो वहाँ के विज्ञानी है। कीप चेक मतलब वो चेक करते हैं किसको? अडल्ट फिश को। मतलब कि अडल्ट फिश को, अडल्ट फिश को क्या किया जाता है? चेक किया जाता है। कहाँ पर चेक किया जाता है? अलास्का में। किनके द्वारा? विज्ञानियों के द्वारा, जो मतलब जीव जंतु के विज्ञानी होते हैं उनके द्वारा चेक किया जाता है फिश को। फिश को किसके द्वारा? बायोलॉजिस्ट के द्वारा। कहाँ पर किया जाता है? अलास्का में। मतलब यहाँ से लेकर हमें उल्टा चलना पड़ता है, तभी हम अपना आंसर फाइंड कर पाते हैं। आई होप आपको समझ आ चुका होगा अंडरलाइंस। अब चलते हैं हम अपने पैराग्राफ में। इसका आंसर आपको फर्स्ट पैराग्राफ में ही मिल जाएंगे तीनों के आंसर, क्योंकि हमने रीडिंग उस तरीके से क्रिएट करी है कि ऐसे ही पेपर में आती है। मान लो ये तीनों आंसर है ना, ये तीनों आंसर आपको जस्ट इतने से पैराग्राफ में मिल जाएंगे, यहाँ से लेकर यहाँ तक, इतने में ही सरजेगा आपका। और हंड्रेड परसेंट आप इसको समझने में प्रॉब्लम आएगी ये कि आपको ये लगेगा कि इसका आंसर वहाँ होगा, उसका आंसर वहाँ होगा, बट ऐसा नहीं होगा। चलो अलास्का की बात समझ में आ गई आपको कि अलास्का में विज्ञानियों के द्वारा चेक किया जाता है अडल्ट फिश को। ये अब इसको मैच करना है हमें। मैच किसके साथ करना है? इन आंसर्स के साथ। कैसे करना है? चलो ऊपर चलते हैं। ऊपर अगर बात करें तो पहले हमें कीवर्ड फाइंड करना है। कीवर्ड हमारा हमें फर्स्ट लाइन सेकंड लाइन में ही मिल जाएगा। The primary reason for such as increases, कि एक प्राइमरी रीजन है कि such for such increase is what is known, कि क्या वहां पर सबसे ज्यादा जाना जाता है इन सीजन एविडेंस बेस्ड मैनेजमेंट, कि वहां की जो मैनेजमेंट है उसके द्वारा। देयर आर, अब यहाँ पर देखिए कि देयर आर लगा दिया है, मतलब कि अब प्रेजेंट की वो बात कर रहा है। बायोलॉजिकल थ्रू आउट द स्टेट, कि वहाँ की जो विज्ञानी है वो थ्रू आउट होते हैं, कहाँ किसके द्वारा होते हैं? एक स्टेट के द्वारा, जहां पर उनको नियुक्त किया जाता है। कंस्टेंटली मॉनिटरिंग अडल्ट फिश, कि मतलब कि वहाँ की जो अडल्ट फिश है as the show up to spawn, कि वहाँ पर शो अप किया जाता है, उनको स्पॉन किया जाता है, मतलब कि उनको परमिशन वगैरह है जो वो वहाँ की मिल जाती है। उस चीज़ को लेकर बात कर रहा है कि चेकआउट वहाँ पर फिश करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मतलब कि पूरे अगर आप पूरी इसको समझोगे कि एक, एक वो है कि वहाँ का एक प्राइमरी रीज़न है, ठीक है, एक वहाँ का रीज़न है, उसको इंक्रीज़ किया जाता है कि जो नाम से जाना जाता है, और वहाँ का जो पूरे राज्य में देर आ रहा है कि थ्रू आउट स्टेट का जो स्टेट का पूरा राज्य है तो उसमें वो चीज़ निरंतर की जाती है, जिसकी वजह से वहाँ पर फिश वगैरह एडल्ट फिश है जो उनको वो क्या कहते हैं इसको वो देते हैं, दिखाई वगैरह देते हैं।
स्पोनली दिखाई देते हैं, मतलब कि मतलब शो ऑफ या वगैरह किया जाता है। अब इसको फाइंड करते हैं हम अपने आंसर में आकर, क्या वहाँ पर किस किस की बात कर रहा है वो? क्या close down to fisher, close down की बात करी? नहीं करी। To day certification of Alaska fisher की सर्टिफिकेशन, अ, किया जाता है उनका अलास्का फिशर के ऊपर, इसकी बात भी नहीं कर रहा वो यहाँ पर। तो freeze a huge number of salmon eggs, कि वहाँ के जो स्लोम एग्स है वगैरह, अंडे वगैरह हैं, उनको फ्रीज किया जाता है बड़ी मात्रा में, इसकी बात भी नहीं कर रहा। ठीक है, अब चलते हैं ऊपर। Recognise fisherman that care of environment, environment fisherman की बात भी नहीं यहाँ पर कर रहा। टू बी सक्सेसफुल की बात भी नहीं कर रहा। To stop fish war from spring, stop की बात फिश की कहीं पर भी नहीं उसने करी। टू सेटअप एनवायरमेंटल, किसकी बात, सेटअप, सेटअप करना एनवायरमेंटल सिस्टम को एक लॉ के अकॉर्डिंग, लॉ की कहीं पर भी बात नहीं करी। ऐसे आपको कीवर्ड उठाने हैं क्वेश्चन से, ठीक है जी। Stop people fishing for sports, stop की बात कहीं नहीं करी, फिशिंग और स्पोर्ट्स की बात भी नहीं कही करी, मतलब ये भी मेरा आंसर नहीं है। अब मेरे पास सिर्फ तीन बचे हैं। क्या अब कम्युनिटीज़ की बात करी है कि वहाँ पर कम्युनिटी बनेगी, वहाँ पर एक संस्था आएगी, उसकी बात भी नहीं कर रहा, मतलब कि ये भी मेरा आंसर नहीं है। बात है एफ और जी की, to label their products using the M C S logo, यहाँ पर एम सी एस लोगो की कहीं पर भी बात नहीं करी। बच गया हमारे पास जी। अब जी की बात कर रहा है या नहीं कर रहा वो देखते हैं। जी की बात ensure that fish number are significant और परमानेंट फिशिंग। यहाँ पर देखिए स्टेट की वहाँ पर बात कर रहा था कि वहाँ पर इन्होंने क्या कहा है, टू इंश्योर, ये इंश्योर है कि fish number of are significant to permit fishing, उनको परमिट फिशिंग वगैरह वहाँ पर लेनी पड़ती है। ये चीज़ हमें कहाँ से पता चलती है? ये हमें पता चलती है थ्रू आउट स्टेट, जो वहाँ की स्टेट है जो काफ़ी ज़्यादा बड़े मशहूर लेवल पे जानी जाती है कि उनको वो चीज़ें शो अप दिखाई देती हैं। तो मतलब कि मेरा जो राइट आंसर है फर्स्ट क्वेश्चन का वो क्या आ चुका है, वो है जी। आई होप आपको समझ आया होगा, क्योंकि आपको समझ आना चाहिए तभी इतना एफर्ट फ़ायदा है रीडिंग करने का, क्योंकि मैं आपको रुक रुक कर इसलिए बता रहा हूँ कि आपको समझ आ जाए, आपका टाइम वेस्ट ना हो, क्योंकि मैंने भी टाइम लगाया वीडियो बनाने पे, इस चीज़ को क्रिएट करने पे मेरे भी बीस पच्चीस तीस मिनट लगे हैं, और आपके भी इसको देखने में सिर्फ पाँच से सात मिनट लगेंगे कि आपको समझ आना चाहिए। अब नेक्स्ट क्या है, अब चलते हैं ट्वेंटी टू के ऊपर। ट्वेंटी टू क्या कर रहा है, बायोलॉजिस्ट हैव द अथॉरिटी, कि जो वहाँ के जीव विज्ञानी है, जो विज्ञानी है उनके पास अथॉरिटी है, उनके पास पावर है। किस चीज़ की पावर है अब देखना उसको ज़रूरी है। बट रीडिंग में क्या होता है कि मोस्टली जहाँ पर भी आपको हाउ एवर, या फिर मोर एवर, या फिर बट, या फिर देन, या फिर कंपैरिजन करा हो टू लाइंस में, ये चीज़ें दिखाई दे, उससे पहले वो बात करेगा किसी अदर प्रोडक्ट की, उसके बाद वो बात करेगा एक राइट आंसर की। मतलब वहाँ पर आंसर उसने बता दिया फर्स्ट का, हमें लगा नहीं नहीं इसका आंसर क्या आने वाला है, इसका आंसर डी आएगा, इसका आंसर जी आएगा, इसका आंसर एच आएगा, बट नहीं। बट अगर उसने ये चीज़ें मैंने अभी आपको बताई, however moreover but they then then comparison कर रहा है चीज़ों में, तो समझ लेना इसका जो आंसर है वो नेक्स्ट लाइन में पड़ा है, इससे पहले वाला आंसर उसका रॉन्ग होगा। हम क्या करते हैं, पहले आंसर देख लेते हैं, हमें लगता है कि नहीं नहीं इसका आंसर ये आने वाला है और हम उसी को लगा देते हैं, बट उसका आंसर वो नहीं होता। ठीक है जी, प्लीज़ इस बात को जरूर अंडरस्टैंड कर लेना अपने माइंड में। अब चलते हैं नेक्स्ट, यहाँ पर हमारी लाइन कंप्लीट हो चुकी है। अब नेक्स्ट लाइन में ही हमें पता चलेगा कि हमारा आंसर कहाँ पर पड़ा है। The salmon season is in Alaska is not preset, कि वो एक प्रीसेट नहीं है। They fisherman know the approximate time of the year when they will be allowed to fish, कि यहाँ पर अप्रोक्सीमेट टाइम है कि ईयर का, एक साल का एक टाइम है कि when they will be allowed, जब वो अलाउड किए जाते हैं किसके लिए, फिश के लिए। अब यहाँ पर देखिए हमें क्या लगेगा कि यहाँ पर एक लॉ की बात नहीं कर रहा, फिशनर्स के लिए एक सर्टिफिकेट मिल चुका है, हमें लगेगा कि हमारा आंसर जी है, सॉरी जे है, क्योंकि यहाँ पर वो फिशनर जो वहाँ के फिश करते हैं उनकी वो बात कर रहा है, उनकी सपोर्ट की बात कर रहा है, उनको उनकी आ, मतलब देने अथॉरिटी देने की वो बात कर रहा है। हमें यहाँ पर आंसर लगेगा, बट वहाँ पर क्या लग दिया, कॉमा लगा दिया उन्होंने, कॉमा के साथ उसने क्या लगाया, बट। जैसे मैंने अभी आपको समझाया ना कि यहाँ पर ये चीज़ें आ जाएं तो हमें ये लाइन देखकर हमें आंसर हमें ये लगेगा नहीं मेरा आंसर ये है, बट हमें नेक्स्ट लाइन में उसका आंसर मिलेगा, अब ये हमारा आंसर नहीं है। अब नेक्स्ट देखते हैं किसकी बात कर रहा है, तभी वो हमारा आंसर बनेगा। But on any given day, कि एक उनको एक ऐसा दिन दिया जाता है, one or more field biologist in particular area can put at a halt to fishing, मतलब कि वो फिशिंग वगैरह की है उनको हर्ट कर सकते हैं, उनको put can a halt to fishing, मतलब हर्ट करना होता है कि उनको एक नज़रिया होता है, एक जरिया जिसके वजह से वो चीज़ उसमें जाती है। फॉर एग्जांपल दैट अगर हम बात करें, अगर मुझे इंडिया टीम में शामिल होना है, इंडिया में शामिल होना है तो पहले मुझे अपने ग्राउंड में खेलना पड़ेगा, फिर स्टेट में खेलना पड़ेगा, फिर जाकर मुझे एक कोचिंग एक लेवल होता है इनका, उसको पार करना पड़ेगा, तब जाकर मेरी इंडिया टीम में सिलेक्शन होगी। अब यहाँ पर बात किसकी कर रहा है कि one or more field biologist in a particular area, उनके पास एक पर्टिकुलर एरिया होता है जिसके ऊपर वो हल्ट टू फिशिंग, वो हल्ट टू फिशिंग कर सकते हैं, मतलब उस फिशिंग के ऊपर वो काम कर सकते हैं, उनको एक प्रोवाइड किया जाता है। अब हमें ये देखना है कि किसकी बात कर रहा है भाई, उनको ऐसा कौन सा है, क्या चीज़ प्रोवाइड की जाती है।
हल्ट होता है मतलब हल्ट जिसे हम शिकार करना कह सकते हैं, जहाँ उसके ऊपर एक्सपेरिमेंट करना कह सकते हैं, इन चीज़ों को लेकर। अब देखते हैं क्लोज डाउन टू फिशनर की बात नहीं कर रहा, हमें ये लग रहा था जे वाला आंसर, बट अब जे का आंसर नहीं है। सक्सेसफुल की बात नहीं कर रहा, स्टॉप फिशिंग की बात नहीं कर रहा, टू बी एनवायरनमेंट के लॉ की बात नहीं कर रहा, तो वहाँ पर बात to stop people fishing for sports, मतलब stop people for fishing sports की बात वो कर रहा है, क्योंकि वहां पर उसने क्या कहा है, halt critical area put halt in fishing, कि वो चीज़ वो कर नहीं पाए, मतलब जो वहां पर वो करते हैं, क्या कहते हैं उसको, फिशिंग स्पोर्ट, स्पोर्ट्स के लिए फिशिंग करते हैं, वो चीज़ उनको अलाउड नहीं है वहाँ पर, क्योंकि हल्ट करना क्या होता है, उस चीज़ के ऊपर हावी होना, वो चीज़ को लेकर। तो मतलब कि मेरा ई आंसर बिल्कुल इसका एक राइट आंसर है। नेक्स्ट क्या चलते हैं, नेक्स्ट हमारा है 23 का। अब 23 का आंसर आपने फाइंड करना है और 23 का आंसर फाइंड करने के बाद आप मुझे कमेंट में बताओगे कि इसका आंसर क्या आएगा। 23 का आंसर आपने फाइंड करना है, दूसरे सभी आंसर मैंने फाइंड कर दिए। पढ़ाने में लिखाने में मेरे से गलती हो सकती है, प्लीज़ उसको क्षमा करें, माफ़ करें, हमारी टिप को समझें और अपना 9 बैंड स्कोर लें, सक्सेस हासिल करें और अपने हमेशा माँ बाप की रिस्पेक्ट करें।